बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपको सिखाऊंगी कि Net ka designer lahenga आप घर पे किस तरह से बना सकते हैं। और इस तरह का lahenga अगर आप बाहर से सिलाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा महंगा पड़ेगा। तो लेकिन मैं सबसे पहले आपको वो शॉप दिखाऊंगी जहां से मैंने ये मटेरियल ख़रीदा है। यहाँ पे हर टाइप का मटेरियल मिल जाता है और ये सारे जो Net के फैब्रिक हैं वो 300 से 350 रुपये मीटर हैं। तो मैंने यहाँ से कई कलर्स के फैब्रिक ख़रीदे हैं Net के, और मैं आगे video में आपके साथ अलग-अलग तरह का lahenga और उसका टॉप बनाना सिखाऊंगी। तो यहाँ से मैंने खासकर ईद के हिसाब से कपड़े ख़रीदे हैं और जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं। तो आज की video जो है मैं उसी कपड़े से बनाने वाली हूँ। चलिए हम video को शुरू करते हैं। तो मैंने ये फैब्रिक उस शॉप से ख़रीदी है। Lahenga बनाने के लिए मैंने 3.5 मीटर ये फैब्रिक ख़रीदा है Net वाला। इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी किया हुआ है, थोड़ा सा हैवी है ये फैब्रिक। और इसी के नीचे जो मैं lining लगाने वाली हूँ, मैंने यहाँ पे सैटन लिया है। सैटन मैंने 3 मीटर लिया है और ये साथ में मैंने कॉटन का फैब्रिक 1 मीटर लिया है ताकि मैं उसके अंदर फॉल लगा सकूँ। तो ये फैब्रिक जो है देखिए आप इस तरह से नीचे कटवर्क का काम किया हुआ है और ऊपर का हिस्सा जो है थोड़ा सा हल्का है, लेकिन मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है ये Net फैब्रिक जो है। इसमें ज़्यादा आपको कटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ लंबाई लेनी है, लेकिन जो मेन इसकी कटिंग है वो हम lining के अंदर करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे पेपर पे उसका मेजरमेंट सिखा देती हूँ। तो ये देखिए, हमने सबसे पहले इसका बेल्ट ड्रॉ किया है। हमें जो Net के कपड़े में बनाना होगा वो हम इसमें लंबाई ले लेते हैं, यानी ये जो टोटल लंबाई रहेगी इसमें गैदर्स रहेंगी बीच में। तो टोटल जो लंबाई है मेरी यहाँ पे 42 इंचज़ है। इसके अंदर हम 2 इंच का बेल्ट लगा देंगे तो हमारा यहाँ पे 40 बचेगा, लेकिन हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा चाहिए रहेगा। यहाँ पे जब हम ज्वाइंट करेंगे बेल्ट को तो यहाँ पे हम 40.5 इंच लेंगे, तो हाफ इंच हमने यहाँ पे ऐड करना है। तो ये हमारी जो इसकी कटिंग हो जाएगी Net फैब्रिक की। उसके बाद में जो हमको lining इसके अंदर लगाना है वो हम अम्ब्रेला स्टाइल में कट करेंगे, तो उसमें भी हमें जो है बेल्ट अलग से लगाने का है। बाकी जो नीचे वाला हिस्सा रहेगा वो जो हमने यहाँ पे लंबाई रखी है उससे हम 2 इंच कम कर देंगे, यानी ये हमने जो है 40.5 इंच रखा है तो वो हम 38.5 इंच लेंगे। तो जैसे जैसे मैं आपको कपड़े में बताऊंगी उस तरह से आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो मैंने बस पेपर पे आपको दिखाने के लिए बता दिया है। तो Net फैब्रिक की कटिंग अब हम शुरू करते हैं। तो मैंने फैब्रिक को इस तरह से 4 फोल्ड में देखिए रखा है, इस तरह से आप देख सकते हैं। ये 2 लेयर हो गया इसका, और तीसरा चौथा जो ये फोल्ड वाला हिस्सा है यहाँ से बस आपको इस तरह से इसे रखना है। इसकी कटिंग बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे आपको लंबाई ले लेनी है कि जितनी भी आपकी लंबाई रहेगी उसमें हाफ इंच आपको ऐड करना है, क्योंकि हम उसमें बेल्ट लगाएंगे इसलिए हाफ इंच ऊपर एक्स्ट्रा आपको लेना है। और नीचे से यहाँ पे बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लेना है क्योंकि यहाँ पे कट वर्क का काम किया हुआ है। तो यहाँ से देखिए मैंने लेंथ के हिसाब से मैंने stitching के लिए भी हाफ इंच छोड़ दिया है। निशान लगाने के बाद में हम उसकी कटिंग कर लेंगे।
तो Net फैब्रिक की कटिंग देखिए हमारी हो चुकी है, इसमें ज़्यादा कुछ करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये जो बीच वाला हिस्सा जॉइंट है हम उसे बिल्कुल भी कट नहीं करेंगे, इस तरह से में गैदर्स डाल देंगे। और उसके बाद लाइनिंग को देखिए इस तरह से मैंने क्रॉस करके फोल्ड करके बिछा दिया है। जैसे हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं बिल्कुल उसी तरह से आपको फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे फोर लेयर्स में रखा है। डबल करने के बाद में हमने क्रॉस किया तो ये फोर लेयर्स में हो गया है इस तरह। अब यहाँ से हमें कमर का निशान लगाना होगा, यानी जितनी भी आपकी कमर की गोलाई है उसका चौथा हिस्सा। उसके बाद लंबाई हम ले लेंगे यहाँ से। तो यहाँ पे जो है मेरी कमर की जो टोटल यहाँ पे गोलाई है वो ट्वेंटी सेवन इंच है। इस तरह से देखिए पहले हम उसका हाफ़ करेंगे, थर्टीन एंड हाफ इंच हो जाता है। उसके बाद में इसे दोबारा से हम हाफ़ करेंगे, यानी इसका चौथा हिस्सा हमें लेना है तो पौने सात आता है, पर मैं यहाँ पे सेवन इंच पे यहाँ पे निशान लगा दूँगी। इसमें Silai के लिए लेने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब हम इसे क्रॉस में कट करते हैं तो कपड़ा खींचता है तो अपने आप ये कपड़ा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे इसे हम बराबर करते हुए निशान लगा देंगे और हाफ इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे Silai के लिए। उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे निशान लगाने के बाद में हमें इसकी लेंथ ले लेना है। तो हम यहाँ से यहाँ तक थर्टी एट पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाएंगे। इसी तरह से गोल घुमाते हुए आपको निशान लगाना है। उसके बाद में इसकी कटिंग कर लेना है। हमको जो है इसके अंदर फोल्डिंग नहीं करना। अगर आपको कपड़ा नीचे से फोल्ड करना है तो एक इंच आपको एक्स्ट्रा रखना होगा, क्योंकि हम इसके अंदर अलग से जो है फॉल लगाने वाले हैं, तो हमें सिर्फ हाफ इंच ही इसके अंदर चाहिए, तो जो कि थर्टी एट पॉइंट फाइव इंच काफ़ी हो जाएगा। तो हमने देखिए यहाँ पे मार्क कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग इस तरह से कर लेते हैं। तो हमने देखिए इसकी कटिंग भी कर ली है। अब यहाँ पे जो है हमें थोड़ा सा एक जॉइंट लगाना होगा, तो जो ये बचा हुआ कपड़ा है इसका ही हम जॉइंट नीचे लगा देंगे। ज़रा सा हमें यहाँ पे जॉइंट की ज़रूरत है सर्कल में, तो यहाँ पे हम इसे इस तरह क्रॉस रखेंगे। अब बराबर पे निशान लगा के हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। इस हिस्से को हम यहाँ से जॉइंट कर देंगे, इन दो हिस्से पे हमारा यहाँ पे जॉइंट आ जाएगा। यहाँ पे आपको एक Silai बस कर देनी है इसके ऊपर। तो यहाँ पे हमारी जो लाइनिंग है उसकी कटिंग हो चुकी है। और ये जो फोल्डिंग वाला हिस्सा है हम यहाँ पे इसे अलग नहीं करेंगे, हम एक साथ में इसे रहने देंगे। बस एक ही हिस्सा इसमें खुला हुआ है जिसे हम लास्ट में सिलने के बाद में जॉइंट करेंगे। और इस लहंगे में हम जो है वो ज़िप नहीं लगाने वाले हैं, हम डायरेक्ट इसके अंदर इलास्टिक लगा देंगे बेल्ट लगाने के बाद में। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो लाइनिंग है और Net का फैब्रिक है दोनों की कटिंग हो चुकी है। अब हमने जो ये कॉटन का फैब्रिक लिया था इसमें हमें जो है वो क्रॉस करके इस तरह से पट्टियाँ कट कर लेनी है। तो यहाँ पे आपको जो है वो उरे पट्टी कट करनी है। तो मैंने यहाँ पे बिल्कुल क्रॉस कर दिया है और इसकी जो लेंथ है वो मुझे यहाँ पे फोर्टी टू से फोर्टी थ्री इंच तक यहाँ पे मिल रही है। तो इस लंबाई की मुझे कम से कम चार या पाँच पट्टियाँ चाहिए। तो हम यहाँ पे जो है चौड़ाई इसकी तीन इंच ले लेते हैं। इसी तरह से अगर कट करना होगा तो इस तरह से आप निशान लगा के भी कट कर सकते हैं, लेकिन हम जो है पहले स्टार्टिंग में एक पट्टी कट करेंगे, उसके बाद में इस पट्टी को हम इसके ऊपर रख देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर सारी पट्टियाँ रखते हुए कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से जो है क्रॉस में पट्टियाँ आसानी से कट हो जाती हैं। सारी पट्टियों को हम ज्वाइन कर लेंगे। चलिए हम इसकी स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें इसके अंदर गैदर्स डालनी होगी, तो उसके लिए हम यहाँ पे पहले निशान लगा देंगे। यानी हमने जो इस कपड़े को कटिंग किया था इस तरह चार हिस्से में देखिए इसे रखेंगे पहले। इस तरह हम पहले इसे हाफ में कट करके निशान लगाएंगे।
तो इसे मैंने देखिए इस तरह हाफ़ किया है। हमें जो है इसे चार हिस्से में डिवाइड कर देना है, यानी जब हम गैदर्स को डालेंगे तो हमारी जो कमर की गोलाई है उसके हिसाब से हम इसके अंदर गैदर्स को डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने मार्क कर दिया हाफ़ करके। अब जो आगे वाला हिस्सा है, जो जॉइंट है, यहाँ पर भी हम मार्क कर देंगे। इस तरह से अगर हम निशान लगा लेते हैं तो हमारे लिए जो गैदर्स डालना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो हम हमारी कमर के हिसाब से इसके अंदर गैदर्स डाल सकते हैं। तो इस तरह से आपको गैदर्स को डालनी है। तो यहाँ पे मैंने एक सुई ले ली है मशीन की, उसे हम धीरे धीरे इस तरह Net को अंदर डालते रहेंगे और एक हाथ से हम Net को जो है इस तरह फोल्ड करते रहेंगे। तो इस तरह से जो अगर आप गैदर्स डालते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत गैदर्स बनती है। लेकिन अगर आपको ये तरीका हार्ड लगता है तो आप लॉन्ग स्टिच कर लीजिए, उसके बाद में आप धागे को खींचिए तो आपकी गैदर्स जो है वो तैयार हो जाएगी। तो हमें पहले थोड़ा सा हिस्सा इसमें रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी सी गैदर्स जो है वो डाल दी है। अब हम इसे मेजर कर लेते हैं कि हमने कितना यहाँ पे बनाया है। तो यहाँ से यहाँ तक देखिए सेवन इंच तैयार हो चुका है। अब हमें यहाँ से यहाँ तक थर्टीन पॉइंट फाइव इंच करना है। उसके बाद टोटल जो हमारी गैदर्स रहेगी वो हम ट्वेंटी सेवन इंच तक करेंगे। अगर यहाँ पे मेरी थोड़ी सी गैदर बढ़ भी जाती है तो इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं इसके अंदर जो है वो डायरेक्ट इलास्टिक लगाने वाली हूँ। लेकिन अगर आप बेल्ट लगा रहे हैं और साइड में आप ज़िप लगा रहे हैं तो आपको जो है बराबर नाप जो भी आपकी कमर का रहेगा उतनी ही यहाँ पे गैदर्स डालनी है। अब हम इसके अंदर जो है लाइनिंग अटैच कर देंगे। तो मैंने पहले इसमें पिन लगा दिया था जो हमारी लाइनिंग थी। उसके बाद में हम इसके ऊपर बिल्कुल जो हमने गैदर्स डाला है उसी Silai के ऊपर हम Silai करेंगे। तो आगे किसी और लहंगे में मैं आपको ज़िप लगाना भी सिखा दूँगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पे देखिए मैंने लाइनिंग को इसके अंदर अटैच कर दिया है। अब हमने जो यहाँ पे बेल्ट लगाना है वो मैंने यहाँ पे तैयार करके रखा है। मैंने यहाँ पे Net और लाइनिंग का फैब्रिक साथ में जॉइंट कर दिया है। इसकी जो लंबाई रहेगी वो आपको अपनी कमर के हिसाब से ही रखना है, उसकी गोलाई की, और चौड़ाई भी। अगर आप दो इंच का बेल्ट लगा रहे हैं तो यहाँ पे आपको कम से कम पाँच इंच चौड़ा जो है यहाँ पे लेना है। पर मैंने एक इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है क्योंकि मुझे थोड़ी सी लंबाई और बढ़ानी थी, तो हाफ इंच मैंने एक्स्ट्रा कर लिया है। देखिए फोल्डिंग पे इस तरह से आपको जो है टू पॉइंट फाइव इंच रखना है। तो यहाँ पे जो है हाफ इंच Silai के लिए चला जाएगा, तो उस हिसाब से आप बेल्ट को रखिए। तो मैंने यहाँ पे देखिए टू पॉइंट फाइव इंच ऊपर छोड़ दिया है। अब यहाँ पे हमने यहाँ पे इलास्टिक कट कर दी है। जो हमारी कमर की जो गोलाई है उसका हाफ मैंने लिया है, यानी थर्टीन पॉइंट फाइव इंच, और मैंने हाफ इंच यहाँ पे एक्स्ट्रा लिया है Silai के लिए। यहाँ पे हम इसे अटैच कर देंगे। तो सबसे पहले हमने जो ये बेल्ट बना के रखा है उसे हम अटैच करेंगे। तो बेल्ट को हम देखिए इस तरह से उल्टी तरफ से लगाना स्टार्ट करेंगे, यानी नीचे की तरफ हमने बेल्ट को रखा है और इस तरह से देखिए हमें बाद में फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद हमारा जो ये फोल्डिंग वाला हिस्सा है वो ऊपर की तरफ रहेगा और बाद में हम इसके अंदर जो है वो इलास्टिक को डालेंगे। तो सबसे पहले हम इस बेल्ट को अटैच कर देते हैं। तो हम लहंगे को भी बराबर इस तरह करते रहेंगे और नीचे बेल्ट को भी सीधा करेंगे।
तो यहाँ पे इसे बराबर करके रखेंगे, उसके बाद में हम इसमें Silai लगाएंगे, क्योंकि ये कपड़ा थोड़ा वज़न हो जाता है तो इसे आपको थोड़ा संभालना पड़ता है। तो बहुत ही संभाल के आपको इसके ऊपर Silai लगानी है। जो भी हमने गैदर्स डाली है बिल्कुल उसी Silai पे ही आपको Silai करनी है। तो यहाँ पे मैंने अटैच कर दिया है। अब हाफ इंच हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा फोल्ड किया है। बेल्ट जब हम फोल्ड करेंगे तो हम जो है वो आसानी से डायरेक्ट इसे लगा सके फोल्ड करके। इसके लिए आप अगर पहले से हाफ इंच इस तरह फोल्ड करके Silai लगा देंगे तो आपको इलास्टिक डालने में भी आसानी हो जाएगी। तो अब हमने देखिए इसमें फोल्डिंग कर दी है। अब आपको यहाँ ध्यान से देखना है। तो ये जो हिस्सा है हमारा बेल्ट वाला, उसकी Silai हम पहले करेंगे। तो जो भी आपका बेल्ट वाला हिस्सा है उसकी Silai पहले कर लें, उसके बाद में हम इसे पलट के यहाँ से यहाँ तक सिक्स इंच पे मैंने निशान लगाया है। ये जो हिस्सा रहेगा वो हम चारों कपड़े को यानी दोनों Net को और दो हमारा जो लाइनिंग वाला है साथ में जॉइंट करके हम Silai करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस बेल्ट के हिस्से को जो है आ, Silai कर देते हैं। देखिए इस तरह से आपका बेल्ट ऊपर की तरफ आ जाएगा। तो यहाँ पे हम इसे पहले जॉइंट करेंगे और यहाँ पे जॉइंट करके इसे Silai लगा देंगे। डबल Silai करके हम इसे जॉइंट करेंगे। अगर आप लहंगे में ज़िप लगाना चाहते हैं तो आपको बेल्ट की Silai एकदम आखिर में करनी होती है। पहले नीचे ज़िप लगाई जाती है, उसके बाद में बेल्ट की ये Silai इस तरह से लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे जॉइंट कर दिया है। अब ये जो नीचे वाला हिस्सा है इसे हमें जॉइंट करना है। तो पहले हम यहाँ से यहाँ तक सिक्स इंच पे निशान लगा के उसके बाद में इस पर Silai लगाएंगे, यानी चारों हिस्से को हम इस तरह से जॉइंट कर देंगे। एक साथ में हमें इस पर Silai लगानी है। और जो हमारा जो lahenga है इस पर अगर आप पूरी Silai नीचे तक एक साथ में लगा देंगे तो उसमें फिनिशिंग नहीं आएगी और बहुत ही ज़्यादा बेकार दिखाई देगा। तो अगर आप अलग अलग Silai करेंगे इसके अंदर, यानी Net की Silai अलग से और उसकी जो लाइनिंग है उसकी Silai अलग से करेंगे, इसमें बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग आ जाती है और जो इसका घेर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। तो हम जो है इस लहंगे को बिल्कुल स्ट्रेट में बना रहे हैं, लेकिन हमने जो है इसकी जो लाइनिंग की कटिंग है वो अम्ब्रेला स्टाइल में करी है, ताकि जो lahenga है इसका फ्लेयर बहुत ज़्यादा अच्छा बने। और इस फ्लेयर को जो नीचे से थोड़ा सा हम वज़नदार बनाएंगे वो हम कॉटन का जो फैब्रिक है उसे हम यूज़ करेंगे इसके अंदर। तो यहाँ पे देखिए हमने Silai लगा दिया। अब हम यहाँ पे Net की Silai जो है अलग से कर रहे हैं, यानी ये जो हमारा Net है साइड का जो खुला वाला था, इन दोनों की Silai हम एक साथ में करेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसकी Silai कर दी है। अब जो इसका लाइनिंग वाला फैब्रिक है इसको हम एक साथ में जॉइंट करके करेंगे, यानी इस तरह से हमने दो हिस्से की Silai अलग अलग कर दी है। तो आज मैं आपको ये Designer lahenga जो बता रही हूँ, इस तरह का अगर आप टेलर से सिलाएंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा लग जाता है। तो आप घर पे ही इस तरह से सीख के बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इलास्टिक पे देखिए Silai लगा दी है। अब हम इस बेल्ट को हमारे लहंगे में लगाएंगे, यानी जो हमने बेल्ट तैयार किया है उसके अंदर डाल के हम Silai लगाएंगे। और हाफ इंच देखिए हमने पहले से ही ऊपर की तरफ फोल्ड कर दिया, तो हमें बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा इस इलास्टिक को अंदर अटैच करने में। तो मैंने जो है अलग से वीडियो बनाई है कि आप किस तरह से अपने प्लाजो में इलास्टिक लगा सकते हैं, तो आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। मैं इंशाल्लाह उसका लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। तो इलास्टिक लगाने का तरीका भी देखिए अलग अलग होता है। तो यहाँ पे जो है मैं बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका आपको बता रही हूँ। आपने देखिए इस तरह से इलास्टिक को पहले जॉइंट करके एक सर्कल बना लेना है, उसके बाद उसके अंदर डालते हुए आपको इस तरह से Silai करते जाना है।
तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी जो है इलास्टिक वो लग जाती है। तो मैंने इलास्टिक को देखिए अंदर डाल दिया। उसके बाद में कपड़े को हम खींचेंगे और फिर उसके बीच में Silai लगाएंगे ताकि जो हमारी इलास्टिक है वो बिल्कुल भी अंदर की तरफ नहीं घूमे। और मैंने यहाँ पे कमर का हिस्सा देखिए बहुत ही कम रखा है, क्योंकि अगर हम जो है लाइनिंग को और हमारा जो Net वाला फैब्रिक है एक साथ में जॉइंट करके लगाएंगे तो कमर के पास जो है वो बहुत ज़्यादा घेरा हो जाता है, जो कि अच्छा बिल्कुल नहीं दिखाई देता है। तो अब हम क्या करेंगे, लास्ट में हमारा जो ये फैब्रिक है नीचे का लाइनिंग वाला, इसको हम थोड़ा वज़नदार बनाएंगे, यानी इसके अंदर हम ये फॉल लगाएंगे जैसे हम साड़ी वगैरह में लगाते हैं। तो जो मैंने ये क्रॉस पट्टी कट की थी उसे मैंने पहले जॉइंट कर दिया है। अब हम उसे यहाँ पे अटैच करेंगे बिल्कुल किनारे पर से हाफ इंच लेते हुए। उसके बाद में हम यहाँ पे इसे टर्न करेंगे। देखिए आपको इस तरह से टर्न करना है और फिर हम थोड़ा सा फोल्ड करके इसमें Silai लगा देंगे और पूरी गोलाई में हम इसी तरह से इस पट्टी को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे जो है हमने इस पट्टी को जो है वो क्रॉस में कट किया है, तो इसे लगाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी हो जाती है, क्योंकि हमने जो हमारा ये लाइनिंग वाला कपड़ा है वो भी सर्कल में ही कट किया है। अगर आप सीधी पट्टी लेंगे तो बहुत परेशानी हो जाएगी। तो हमने सारी पट्टी को इसमें इस तरह जॉइंट कर दिया है। उसके बाद में हमने यहाँ पे बीच में भी जॉइंट कर दिया है। अब जो हिस्सा ये खुला रह गया था लास्ट वाला, उसे भी हम इस तरह बंद कर देंगे Silai लगा के। तो इस पर भी मैंने देखिए इस तरह Silai लगा दिया है। अब हम इसे इस तरह टर्न करेंगे और कपड़े को हम नीचे की तरफ ही करेंगे। उसके बाद में जो हमने ये पट्टी को अटैच किया है उस पट्टी पर ही हम बारीक से Silai लगाएंगे बिल्कुल किनारे पर से, ताकि जब हम दोबारा से इसे टर्न करें तो बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ ये पट्टी लगी हुई दिखाई दे। तो यहाँ पे हमें जो हमारी लाइनिंग वाला कपड़ा है उसके ऊपर Silai नहीं लगानी, जो हमने अलग से ये पाइपिंग की तरह ये पट्टी कट करके लगाई है उस पर हमने देखिए इस तरह Silai लगा दी। अब हमें इसे इस तरह टर्न करना है। बिल्कुल Professional वाला तरीका मैं आपको सिखा रही हूँ। बिल्कुल इसी तरह से देखिए उस पर भी रेडीमेड अगर आप लेकर आएंगे तो उस पर भी इसी तरह से Silai रहती है। तो आपको जो है इस तरह से फोल्ड करते हुए इस पर Silai लगाना है। तो बस हाफ इंच ही हम इसके अंदर फोल्ड करेंगे और इस तरह से Silai लगाएंगे। तो ये पट्टी लगाने की वजह से आपका जो lahenga है बहुत ही ज़्यादा नीचे से भरा भरा दिखाई देगा और इसका घेरा भी काफ़ी अच्छा हो जाता है ये लगाने की वजह से। तो सारी पट्टियों को जो है हम इसी तरह से फोल्ड करते जाएंगे और इस तरह से Silai लगा देंगे। तो ये पट्टी देखिए लग चुकी है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमने इस पट्टी को अटैच किया है। हमारा lahenga देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं इसका घेरा मैं आपको दिखा देती हूँ। माशाल्लाह काफ़ी अच्छा इसका घेरा आया है। साढ़े तीन मीटर कपड़े में हमने इस लहंगे को तैयार किया है और इसके ऊपर की जो कुर्ती रहेगी वो हम Peplum kurti इंशाल्लाह बनाएंगे, वो भी हाई लो में, जो कि डिज़ाइनर कुर्ती है। तो उसका वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। अगली video में आपको इंशाल्लाह कुर्ती की cutting और stitching सिखाऊंगी। तो वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आए तो इसे Like करिए, शेयर करिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। तो दुआओं में याद रखिए, मिलते हैं अगली video में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।